हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Smart Tech Platform. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप aadhar card बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड के ऑनलाइन किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब अगर आपके aadhar card में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो पर भी आप ऑनलाइन किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं, इसी के बारे में बताएंगे। आपको पता ही है कि अभी जो है aadhar card download करने के लिए आपका aadhar card में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड के ही आप अपना aadhar card download कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में आपको पूरी डिटेल में जानकारी देंगे और स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आप aadhar card बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड के किस प्रकार डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप से कोई ब्राउज़र ओपन कर लेना है। चलिए हम पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिए। ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है U I D A I, उसके बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाला आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर ये वाला आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर U I D A I dot G O V dot in ये लिखा हुआ है, इसको आपको इसमें क्लिक कर देना है। ये जो है U I D A I का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसमें आने के बाद आपको जो है, अगर आपको इस वेबसाइट में आने में कोई दिक्कत हो रही है तो हम इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, सीधे आप इस वेबसाइट में आ जाइएगा U I D A I dot G O V dot in. ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज है। इसमें आने के बाद यहाँ पर aadhar card आपको ऑर्डर करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं order Aadhaar P V C card, तो इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लॉगिन करना है आपको। यहाँ पर आधार नंबर से कर सकते हैं, वर्चुअल आईडी इससे कर सकते हैं, ई I D. अगर आधार नंबर है तो आप आधार नंबर से, वर्चुअल आईडी नंबर है तो उससे कर सकते हैं, या ई I D है तो उससे कर सकते हैं। तो आपको ये जो है ऑर्डर करना है। ऑर्डर करने के बाद आपके पास जो है aadhar card by post एक सप्ताह के अंदर आपको मिल जाएगा। आपके जो है एड्रेस जो दिया हुआ है उसी एड्रेस में आपका aadhar card भेज दिया जाएगा। तो चलिए एक एक करके यहाँ पर सबसे पहले आपको आधार नंबर पर ही सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर डालना है। ये वाला जो कैप्चा कोड है ये वाला यहाँ पर क्लिक जो है डाल देना है। तो चलिए एक एक करके डाल लेते हैं।
आधार नंबर और कैप्चा कोड डालने के बाद अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर mobile number is not registered, तो इसमें आपको टिक कर देना है। इसमें टिक करने के बाद आपका यहाँ पर एक मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर एक जो आपके पास अवेलेबल मोबाइल है उसमें एक otp जाएगा, तो वह वाला मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर डालने के बाद आपको सेंड otp पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेंड otp पर क्लिक कीजिएगा, चलिए करके आपको दिखाते हैं। नंबर डाल लिए, अब आपको सेंड otp पर क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आपका जो है कुछ इस तरह का यहाँ पर otp send जो है आप मोबाइल नंबर दिए हैं उसमें आपका otp पहुँच जाएगा। तो उसमें otp जाने के बाद आपको वो वाला otp नीचे स्क्रॉल करते आ जाना है और ये वाला otp यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंटर otp T otp यहाँ पर डालना है। तो चलिए डाल लेते हैं जो वाला otp आया है। डालने के बाद यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन पर टिक कर देना है, यहाँ पर टिक कर देना है। तो चलिए टिक कर देते हैं, फिर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो सबमिट बटन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आपका जो है aadhar card में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आपका aadhar card का प्रीव्यू यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। तो यहाँ पर आपको आगे नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। तो चलिए नीचे स्क्रॉल करते हुए जाते हैं। स्क्रॉल करते हुए जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक पेमेंट पर क्लिक करना है। इसके लिए आपको पचास रुपया चार्ज देना है। तो चलिए मैक पेमेंट पर क्लिक करते हैं। मैक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपके पास जो है कुछ देर बाद यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। इसके लिए पचास रुपये आपको पेमेंट करना है। आप जो है किस प्रकार से पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर कार्ड से, एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड जो है, क्रेडिट कार्ड, उससे पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से या यूपीआई से। इन तीनों में से किसी में से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो अगर आपके पास कार्ड है तो कार्ड से कीजिए, नेट बैंकिंग है नेट बैंकिंग से कीजिए, यूपीआई है तो यूपीआई से कीजिए। तो मैं से पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको सारा डिटेल डालने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आपके पास जो है एक otp आएगा, उस otp को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। यहाँ पर एक otp आएगा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है आपके अकाउंट्स के साथ, वह इसमें otp आएगा, ये वाला otp यहाँ पर डाल देना है। फिर मैक पेमेंट पर क्लिक करना है। पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपका जो है एक आपको प्रिंट आउट मिलेगा, उसको डाउनलोड कर लेना है, एक्नॉलेजमेंट स्लिप उसको प्रिंट आउट करके रख लेना है, सेव करके डाउनलोड करके रख लेना है। और उसके बाद आपके पास एक सप्ताह के अंदर आपके जो है जो एड्रेस दिया हुआ है aadhar card में, उसी एड्रेस पर आपका aadhar card आ जाएगा। तो आप इस प्रकार जो है बिना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड के ही आप aadhar card जो है घर मंगवा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल Smart Tech Platform को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक्स।